हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका जे साइको एजुकेशन के इस यूट्यूब चैनल पे। तो फ़िलहाल अड़सठवीं BPSC prelims का एग्ज़ाम 12 फरवरी को है, यानी कि परसों है। मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि मैं यहाँ पे कुछ आप लोगों को कुछ इम्पोर्टेंट बातों को मैं बताऊँगा, ठीक है। तो सबसे पहला इम्पोर्टेंट बात ये है कि आप लोग अपने सेंटर पे बिफोर पहुँचिए, ठीक है। दूर अगर सेंटर है तो कल ही निकल जाएंगे आप लोग, और कल ही निकलिए आप लोग। और उसके बाद से फिर क्या है कि आप लोग एडमिट कार्ड पे जितना भी इंस्ट्रक्शन दिया गया है, जिसमें ये बताया गया है कि एडमिट कार्ड पे ये चीज़ बताया गया है कि आप लोग जो एग्ज़ाम सेंटर पे एग्ज़ाम शुरू होने के ढाई घंटा पहले पहुंचना है। ग्यारह बजे क्या होगा कि दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा और ग्यारह बजे के बाद किसी भी हाल में आपको एंट्री नहीं दी जाएगी, यानी कि एग्ज़ाम शुरू होने के एक घंटे पहले ही गेट को बंद कर दिया जाएगा। अपने साथ एक फ़ोटो आईडी कार्ड आप लोगों के साथ होना चाहिए जिस पे आपका स्पष्ट फ़ोटो हो, और मतलब वैसा आईडी कार्ड जिस पे आपका स्पष्ट फ़ोटो हो, और वही चीज़ जैसे आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया या वोटर आईडी कार्ड हो गया, ठीक है। तो इसको आप लोगों को साथ में लेके जाना है। एक ब्लू या ब्लैक जो ओ एम आर भरने वाला जो कलम होता है उसको आप लोग लेकर के साथ में जा सकते हैं। रुके रहिएगा, कुछ और भी चीज़ों को मैं इस वीडियो में आप लोगों को बता रहा हूँ, जैसे कि अटैम्प्ट कितना क्वेश्चन करना है, कैसे करना है। तो फ़िलहाल ये तो ये चीज़ है कि आप लोग फुल एनर्जेटिक होकर के जाइएगा, एग्ज़ाम देने जाइए। और लेकिन इसके साथ ही साथ ये प्रॉब्लम ये भी आ रही है कि पता नहीं इस बार आ, कैसे क्वेश्चंस आएंगे, क्या टफ होगा, फिर निगेटिव है, फिर पांचवा ऑप्शन भी है, तो कैसे इन सब चीज़ों को वो चीज़ करना है, ठीक है। इस इस पे भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट हमारा ये है कि निगेटिव जो निगेटिव मार्किंग जो की गई है तो वन बाई फोर है, ठीक है, वन बाई फोर है। और क्वेश्चन की लेवल, तो क्वेश्चन में भी इस बार हो सकता है कि थोड़ा सा टफ आए, ठीक है, चूँकि चेयरमैन साहब ने पहले ही बोल दिया है कि थोड़ा सा मतलब वो चीज़ हो सकता है, उनका ट्वीट पे भी इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि अगर किसी क्वेश्चन में आप स्टक कर जाओ तो आगे बढ़ जाओ, टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो मे बी हो सकता है, लेकिन पूर्वाग्रह से उग्रसित नहीं होना है, ठीक है। शांतिपूर्वक आपको एग्ज़ाम में बैठना है और शांतिपूर्वक आप एग्ज़ाम को वो बनाएंगे, ठीक है। पहले क्वेश्चन को पढ़ना है, फिर उसके बाद से क्वेश्चन को बनाना है, ठीक है। कम से कम मैं तो ये बोलूँगा कि निगेटिव अगर है तो ठीक है, आप सबसे पहले फर्स्ट राउंड में कोशिश कीजिएगा कि अच्छा स्कोर करें, और फिर उसके बाद से सेकेंड राउंड फिफ्टी फिफ्टी जो होता है उसको लेकर के चलिएगा, ठीक है। और थर्ड राउंड में जो चीज़ लग रहा है कि आ, मतलब ये चीज़ इसका आंसर किसी क्वेश्चन का यही होगा, माइंड में बार बार आ रहा है, तो आप लोग उसको रिस्क ले सकते हैं, ठीक है। तो मैं तो बोलूँगा कि क्वेश्चन छोड़ने का कोई फ़ायदा कुछ दिख नहीं रहा है, वन बाई फोर्थ है। और रह गई बात फिफ्थ ऑप्शन की, तो फिफ्थ ऑप्शन जो है ना, तो फिफ्थ ऑप्शन बस दस ही क्वेश्चन में रहते हैं, तो मान के चलिए कि दस क्वेश्चन आपका अगर है तो उसको भी आप लोग फिफ्थ ऑप्शन को ध्यान में रखते हुए आगे को बढ़ेंगे और स्टेटमेंट वाइज वाला जो क्वेश्चन होगा उसको ध्यान से आप लोग पढ़िएगा, ठीक है। अब रह गई बात कि इतना मतलब अब एक दिन बचा हुआ है तो कैसे मतलब क्या चीज़ करें, तो फ़िलहाल आप लोगों को करेंट अफेयर्स को देख लीजिएगा, वन लाइनर, और ज़्यादातर जैसे पुरस्कार से क्वेश्चन आते हैं, फिर बुक का, बुक और राइटर का नाम आता है, ठीक है, जैसे कि ब्रिक्स सम्मेलन हो गया या फिर जी ट्वेंटी का हो गया, जी सेवन का हो गया, उसके बाद से फिर मतलब इन सब चीज़ों को आप लोग देख लें, नोबेल प्राइज़ देख लीजिएगा, उसके बाद से फिर बुक्स एंड ऑथर्स का नाम मैंने बता ही दिया, उसको भी देख लेना है। <coughs> सॉरी। और इसके बाद से आप लोग एक चीज़ और कर सकते हैं कि बिहार का जो सात निश्चय योजना जो है उसको आप लोग एक बार ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक है, उससे क्वेश्चन मतलब आता है, ठीक है, तो उसको भी आप लोग ध्यान में रख सकते हैं। और बिहार स्पेशल को रिवीजन करने के लिए आप लोग इस चैनल जिस पे आप लोग वीडियो देख रहे हैं, चैनल पे आप लोग जा सकते हैं, प्ले लिस्ट में बना हुआ है, ठीक है, वहाँ पे इम्तियाज़ अहमद से लेकर के दृष्टि पब्लिकेशन से लेकर के घटना सर तथ्य सबका वीडियो बहुत कम कम टाइम में, जैसे एक घंटे कान में ईयरफोन लगाइए और एक बार उसको स्पीड बढ़ा करके आप लोग उसको देख सकते हैं, तो उसको भी देख लीजिए, ठीक है। और सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ और आप लोग एग्ज़ाम में अच्छा करके आइए, ठीक है, और स्वास्थ्य का ध्यान रखते हुए और आप लोग सेंटर पे बिफोर पहुंचने का कोशिश कीजिए, ठीक है। और बाद बाकी मिलते हैं फिर आ, आ, अगली वीडियो में आप लोगों से फिर रूबरू होंगे हम, और तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं।